मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसा इंट्रोडक्शन जिसको आप Education के किसी भी टॉपिक में एडजस्ट कर सकते हैं। Education का एक ऐसा इंट्रोडक्शन जो आपके Education के किसी भी टॉपिक को जस्टिफाई करेगा, एक्सप्लेन करेगा और पूरी तरह से मॉडिफाई करेगा। और अगर आपसे किसी भी एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा जाता है या फिर अपने सब्जेक्ट को डिफ़ाइन करना पड़े कि what is education, education है क्या, तो फिर आप उनको इस इंट्रोडक्शन के साथ अच्छी तरह से एक्सप्लेन कर सकेंगे और बता सकेंगे पूरे कॉन्फिडेंस के साथ कि this is education. Education is a systematic process through which a child or an adult acquires knowledge, experience, skills and sound attitude. Education एक ऐसा प्रोसेस है, एक ऐसा मुनज़्ज़म अमल है, एक ऐसा सिस्टमेटिक प्रोसेस है जो हमें एक बड़ा दर्जा देता है, हमें अलग करता है, हमें सबसे डिफरेंट करता है, बाकी तमाम मखलूक़ात से हमें अलग करता है, हमें जानवर से इंसान बनने में मदद करता है और हमें ये सलाहियत देता है सोचने की, समझने की और अपने लिए बेहतर फ़ैसला करने की। अब आप ये सोच रहे होंगे कि हम डिफरेंट कैसे हैं बाकी तमाम मखलूक़ात से, हम डिफरेंट हैं। उसके लिए मैं आपको फाइव डिफरेंस बताती हूँ। लैंग्वेज पावर से, नॉलेज पावर से, एबिलिटी टू थिंक पावर से, यानी कि सोचने समझने की सलाहियत से, एक्सपीरियंस पावर से, स्किल पावर से। और ये सब पावर्स हमें कौन सिखाती है? Education. ये सब कुछ हमें कौन सिखाता है? Education. हमें इस काबिल बनाती है कि हम इन सब पावर्स को यूज़ कर सकें जो हमें सबसे अलग करती हैं, डिफरेंट करती हैं, हमारे अंदर शऊर पैदा करती हैं। Education तीन इम्पॉर्टेंट चीज़ों से मिलकर बनी है, knowledge, experience and skill. Education is made up of three important things. It makes an individual civilized, refined, cultured and educated. For a civilized and socialized society, education is the only means. अगर हम इस इंट्रोडक्शन के नेक्स्ट पॉइंट को देखें तो हमें ये पता चलता है कि Education ह्यूमन बीइंग को सोशलाइज्ड सोशल बीइंग बनने में हेल्प करती है, इसे इस काबिल बनाती है कि इसने माशरे में किस तरह से रहना है, किस तरह से अपनी ज़िंदगी गुजारनी है। Education का मकसद एक फ़र्द को परफेक्ट मैन बनाना होता है।
Education बुनियाद है इंसान को इंसान बनाने के लिए, इसकी ज़िंदगी का मकसद बताने के लिए, इसको अच्छाई और बुराई दोनों में फ़र्क करने के लिए। Education ही फ़र्द को सलाहियत देती है कि वो माशरे में अपनी ज़िंदगी किस तरह से गुजारे, इसके हकूक़ क्या हैं, किस तरह से वो अपनी बुनियादी ज़रूरियात को पूरा कर सकता है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि Education हमें ये सब कुछ कैसे देती है। ज़ाहिर है हम हम जब किसी जगह पर जाकर किसी भी तरह की तालीम हासिल करते हैं, पॉजिटिव education की बात कर रही हूँ, ज़रूरी नहीं है कि अब आप चोरी करने की तालीम हासिल करने पड़ जाएंगे, हमने चोर कैसे बनना है या हमने झगड़ा कैसे करना है। वो चीज़ें जो माशरा एक्सेप्ट करता है, वो चीज़ें जो पॉजिटिव हैं, वो चीज़ें जो हमारे माशरे के लिए अच्छी हैं, जो हमें आगे लेकर जाती हैं, ये चीज़ें जो हैं वो हमारी बेस्ट education है। और यही चीज़ें हमारे दिमाग को बदलती हैं, हमारे दिमाग को आगे लेकर जाती हैं, हमारे सोचने समझने की सलाहियत को चेंज करती हैं। इसीलिए तो कहते हैं कि पढ़े लिखे और जो अनपढ़ लोग होते हैं वो कभी भी बराबर नहीं हो सकते। जो लोग जान रहे होते हैं और जो लोग नहीं जान रहे होते उनमें हमेशा ही फ़र्क होता है, उनकी सोच में फ़र्क होता है, क्योंकि तालीम जो है वो इंसान को शऊर देती है, उसके अंदर ये फ़र्क पैदा करती है कि उसने गलत को गलत कहना है और सही को सही कहना है। और ये Education ही है जो हमें माशरे में रहने के रूल्स बताती है, जो हमें अपने मज़हब से करीब करती है, हमें बताती है कि हमने किस रास्ते की तरफ जाना है। मीन्स कि हर चीज़ की जो बुनियाद है वो Education ही है। Its goals is to make an individual perfect. Education का मकसद एक फ़र्द को परफेक्ट मैन बनाना होता है, उसे इस काबिल बनाना होता है कि वो माशरे में अपनी ज़िंदगी अच्छी तरह से गुजारे, उसे इस काबिल बनाना होता है कि वो हर तरह की बुराई और अच्छाई को जांच सके, उसे इस काबिल बनाना होता है कि वो अपने पाँव पर खड़ा हो सके और माशरे पर बोझ ना बने। सेकंड introduction है Education का। Education is the process of learning and gaining knowledge and skills. It helps us understand the world around us, develop critical thinking abilities and prepares us for different aspects of life. तालीम सीखने और इल्म और हुनर हासिल करने का अमल है जो हमें अपने इर्द गिर्द की दुनिया को समझने में मदद करता है और सोचने की तनकीदी सलाहियतों को फ़रोग़ देता है और हमें ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलुओं के लिए तैयार करता है। अब यहाँ से आप देखें कि Education हमें हुनर सीखने को देता है। अब हुनर से मुराद मीन क्या है कि कोई भी स्किल सीखने को। अब जब आपके किसी भी तरह की आप Education हासिल करने के लिए जाते हैं, अगर आपके पास डिग्रियां नहीं हैं लेकिन अगर आपके पास स्किल भी है तब भी आप अपने लिए रोज़गार का ज़रिया बन सकते हैं। तब भी आपको किसी किस्म की परेशानी नहीं होगी, तब भी आप अपने पाँव पर खड़े हो सकते हैं। तालीम का यही तो फ़ायदा होता है, Education का यही तो फ़ायदा होता है कि वो आपको इस काबिल बना देती है कि आप माशरे में सर उठा कर जी सकें, आप माशरे में एक बेहतरीन शहरी बनकर जी सकें, आप एक माशरे के बेहतरीन फ़र्द बनकर जी सकें। Third introduction is education is the transmission of knowledge, skill and character traits. तालीम इल्म की महारत और किरदार की खसूसियात की तरसील है।